हेलो एवरीवन, आज मैं बताऊंगी स्वतंत्रता दिवस पर एक निबंध। 15 August का दिन हमारे भारतीय लोकतंत्र और भारतीयों के लिए बहुत खास दिन है। इसी दिन हमें अंग्रेजी हुकूमत से आज़ादी मिली थी। लगभग 200 वर्षों बाद हमारा देश अंग्रेज़ों के अत्याचार और गुलामी से 15 August सन उन्नीस सौ सैंतालीस को पूर्ण रूप से आज़ाद हुआ था। यह भारतीयों के लिए बहुत खास और सुनहरा दिन होता है और हम सभी मिलकर आज़ादी के इस दिन को बड़े जोश और धूमधाम से मनाते हैं। आज हमारे देश की आज़ादी को छिहत्तर वर्ष हो गए हैं, पर आज भी आज़ादी के उन पलों को याद कर हमारी आंखें नम हो जाती है। भारतीय स्वतंत्रता दिवस का इतिहास। अंग्रेज़ों का भारत आगमन। आज से तकरीबन 400 वर्षों पहले अंग्रेज़ों की ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में व्यापार करने के उद्देश्य से भारत में आई थी। उन दिनों पाकिस्तान और बांग्लादेश भारत के ही हिस्से हुआ करते थे। अंग्रेज यहाँ अपने व्यापार के साथ साथ लोगों की गरीबी, मजबूरी और उनकी कमजोरियों को परखने लगे और उनकी मजबूरियाँ का फ़ायदा उठाने लगे। अंग्रेज़ों ने धीरे धीरे भारतीयों के मजबूरियाँ का लाभ उठाकर उनको गुलाम बनाकर उन पर अत्याचार करना शुरू कर दिया और मुख्य रूप से ये गरीब और मजबूर लोगों को अपने कर्ज तले दबा देते थे। कर्ज न चुकाने पर वो उन्हें अपना गुलाम बनाकर उन पर मनमाना काम और अत्याचार करने लगे। एक एक करके राज्यों और उनके राजाओं को अपने अधीन करते चले गए और लगभग पूरे भारत पर अपना करते चले गए और लगभग पूरे भारत पर अपना नियंत्रण कर लिए। भारतीयों पर अत्याचार। अंग्रेज़ों का भारत पर कब्जा करने के दौरान वे लोगों पर अत्याचार करने लगे, जैसे मनमाना लगान वसूलना, उनके खेतों और अनाजों पर कब्जा कर लेना इत्यादि। इसके कारण यहाँ के लोगों को उनका वे बहुत अत्याचार सहना पड़ता था। जब वे इस अत्याचार का विरोध करते थे तो उन्हें गोलियों से भून दिया जाता था, जैसे कि जालियांवाला कांड हुआ। अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ भारतीयों का गुस्सा। अंग्रेज़ों का भारतीयों के प्रति रवैया और उनका अत्याचार दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा था और भारतीयों में उनके प्रति गुस्सा और बदले की आग भी बढ़ती जा रही थी। अंग्रेज़ों के इस बर्बरतापूर्ण रवैये की आग पहली बार सन अठारह सौ सत्तावन में मंगल पांडे के विद्रोह के रूप में देखी गई। मंगल पांडे के इस विद्रोह के कारण उन्हें मार दिया गया। इससे लोगों में अंग्रेज़ों के प्रति गुस्सा और बढ़ता गया और नए नए आंदोलनों के रूप सामने आने लगा।
आज़ादी की मांग। अंग्रेज़ों के बढ़ते अत्याचार को लेकर लोगों में गुस्सा और अपने आज़ादी की मांग सामने आने लगी, जिसके कारण कई आंदोलन और अंग्रेजी सरकार के खिलाफ झड़प की घटनाएँ बढ़ती रही। आज़ादी की मांग सबसे पहले मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन में विरोध करके किया और इस वजह से उन्हें अपनी जान गंवानी पड़ी। धीरे धीरे अंग्रेज़ों के अत्याचार से आज़ादी के मांग की आवाज़ें भारत के इन जगहों से भी आने। स्वतंत्रता के लिए स्वतंत्रता सेनानियों का महत्वपूर्ण योगदान। भारत को अंग्रेज़ों के अत्याचार से आज़ादी दिलाने के लिए कई स्वतंत्रता सेनानियों ने अपना बलिदान दिया है। उनमें से सबसे अतुल्य योगदान महात्मा गांधी का रहा है। भारत पर लगभग दो सौ वर्षों से शासन कर रहे ब्रिटिश हुकूमत को गांधी जी ने सत्य और अहिंसा जैसे दो हथियारों से हराने पर मजबूर कर दिया। महात्मा गांधी ने सत्य और अहिंसा को ही अपना हथियार बनाया और लोगों को भी प्रेरित किया और लोगों को इसे अपनाकर अंग्रेज़ों के अत्याचार के खिलाफ लड़ने के लिए कहा। देश के लोगों ने उनका भरपूर साथ दिया और आज़ादी में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। लोग उन्हें प्यार और सम्मान से बापू पुकारते थे। कुछ अन्य स्वतंत्रता सेनानियों का आज़ादी में योगदान। हालाँकि स्वतंत्रता के संग्राम में पूरे हिंदुस्तान ने अपने तरीके से कुछ न कुछ अवश्य योगदान दिया, किंतु कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने अपने नेतृत्व, रणनीति और अपने कौशल का परिचय देते हुए आज़ादी में अपना योगदान दिया। महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, बाल गंगाधर तिलक जैसे कई अन्य स्वतंत्रता सेनानियों ने लोगों से साथ मिलकर अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। कुछ ने मुख्य रूप से सत्य और अहिंसा को अपनाकर अपनी लड़ाई को जारी रखा। वहीं दूसरी ओर कुछ ऐसे भी स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ हिंसा का रास्ता अपनाया, जिन्हें एक क्रांतिकारी का नाम दिया गया। ये क्रांतिकारी मुख्य रूप से किसी संस्था से जुड़कर अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ाई को लड़ते रहे। मुख्य रूप से मंगल पांडे, चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह, राजगुरु इत्यादि कई ऐसे क्रांतिकारी हुए जिन्होंने अपने तरीके से स्वतंत्रता में अपना योगदान दिया। सभी के अडिग दृढ़ शक्ति और आज़ादी के प्रयासों ने अंग्रेज़ों की हुकूमत को हिला दिया और 15 अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस को अंग्रेज़ों को भारत छोड़ने का मजबूर कर दिया। इस ऐतिहासिक दिन को ही हम स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। आज़ादी का जश्न। हमारे स्वतंत्रता सेनानियों और लोगों के अथक प्रयासों और बलिदान के उपरांत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को अंग्रेज़ों के अत्याचार और गुलामी से हमें मुक्ति मिली। तब से लेकर आज तक इस ऐतिहासिक दिन को हम आज़ादी के पर्व के रूप में मनाते हैं।
आज़ादी के इस राष्ट्रीय पर्व को देश के कोने कोने में मनाया जाता है। सभी सरकारी निजी संस्थानों, स्कूल, ऑफिसों और बाज़ारों में भी इसके जश्न की रौनक देखी जा सकती है। स्वतंत्रता समारोह का यह जश्न दिल्ली के लाल किले पर भारत के प्रधानमंत्री द्वारा राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे को फहराया जाता है और कई इन सांस्कृतिक कार्यक्रम भी आयोजित किए जाते हैं। इस दिन हर तरफ सभी लोग देशभक्ति के माहौल में डूबकर जश्न मनाते हैं। निष्कर्ष, 15 August एक ऐतिहासिक राष्ट्रीय दिवस के रूप में जाना जाता है और हम इस दिन को आज़ादी के दिन के रूप में हर वर्ष मनाते हैं। सभी सरकारी संस्थानों, स्कूलों और बाज़ारों में इसकी रौनक देखी जा सकती है और हमारे देश के स्वतंत्रता सेनानियों को याद किया जाता है। हर जगह चारों तरफ बस देशभक्ति की आवाज़ें ही सुनाई देती है। हम आपस में एक दूसरे से मिलकर आज़ादी की मुबारकबाद देते हैं और उनका मुंह मीठा कराते हैं। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।